नमस्कार दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में राधे राधे अवश्य लिखें। दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोग को बताएंगे कि वर्ष 2020 में राधा अष्टमी की दिनांक तिथि क्या है, पूजा की विधि क्या है, व्रत का महत्व क्या है। साथ ही साथ मैं मुहूर्त की बात भी करूंगी कि शुभ मुहूर्त कब है, राधा अष्टमी क्यों मनाई जाती है, कैसे मनाई जाती है, इसकी संपूर्ण जानकारी दूंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करेंगे। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि राधा अष्टमी कब मनाई जाती है। तो हिंदू पंचांग के अनुसार भाद्रपद शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि को राधा अष्टमी मनाई जाती है। कैलेंडर के मुताबिक यह हर साल अगस्त या सितंबर महीने में आती है। राधा कृष्ण के भक्तों के लिए राधा अष्टमी का विशेष महत्व है। मान्यता है कि इस व्रत को करने से धन की कभी कमी नहीं होती और घर में सौभाग्य आता है। कहते हैं अगर श्री कृष्ण को प्रसन्न करना है तो राधा की आराधना जरूरी है। यही वजह है कि अपने आराध्य कृष्ण को मनाने के लिए भक्त पहले राधा रानी को प्रसन्न करते हैं। मान्यता है कि राधा अष्टमी का व्रत करने से सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। यह भी मान्यता है कि राधा अष्टमी का व्रत किए बिना जन्माष्टमी व्रत का फल प्राप्त नहीं होता, इसलिए इस दिन हर व्यक्ति को व्रत रखना चाहिए। दोस्तों वर्ष 2020 में राधा अष्टमी 26 अगस्त दिन बुधवार के है। पूजा का शुभ 26 अगस्त दिन बुधवार को है। पूजा का शुभ मुहूर्त में अष्टमी तिथि कब से शुरू होगी, कब समाप्त होगी, वो डिटेल्स मैं स्क्रीन पे दे दूंगी। ब्रज और बरसाना में तो राधा अष्टमी भी श्री कृष्ण जन्माष्टमी की तरह धूमधाम से मनाई जाती है। इस दिन लोग बरसाना की ऊंची पहाड़ी पर स्थित गहवर वन की परिक्रमा करते हैं। वृंदावन के राधा बल्लभ मंदिर में राधा अष्टमी की छटा देखते ही बनती है। मंदिर में राधा रानी के जन्म के बाद उन्हें भोग लगाया जाता है, फिर बधाई गायन गाया जाता है और सामूहिक आरती के साथ इसका समापन होता है। इसके अलावा दूसरे मंदिरों में भी राधा के जन्म की खुशियाँ मनाई जाती है और विशेष आरती का आयोजन होता है। अब चलिए जान लेते हैं कि व्रत की पूजा की विधि क्या है। तो सुबह सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर सूर्य देवता को जल अर्पित करें। अब पूजा घर के मंडप के नीचे बीचों बीच कलश स्थापित करें। कलश पर तांबे का पात्र रखें। अब राधा जी की मूर्ति को पंचामृत से स्नान कराएं। स्नान के बाद राधा जी को सुंदर वस्त्र और आभूषण पहनाएं। जब राधा जी की मूर्ति को क... अब राधा जी की मूर्ति को कलश पर रखें, पात्र पर विराजमान करें। इसके बाद विधिवत धूप दीप से आरती करें। राधा जी को ऋतुफल, मिठाई और और भोग में बनाया प्रसाद अर्पित करें। पूजा के दिन भर आप उपवास रखें। अगले दिन यथाशक्ति सुहागिन महिलाओं और ब्राह्मणों को भोजन कराएं और दक्षिणा दें।
दोस्तों, ये बात ध्यान रखने की है कि राधा जी की पूजा मध्याह्न के वक्त की जाती है। ब्राह्मणों और सुहागिनों को भोजन और दक्षिणा के बाद आप स्वयं भी प्रसाद के रूप में भोजन ग्रहण करें और इस तरह व्रत का आप पारण करें। तो दोस्तों, आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.